नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश DOCTOR CALLING में। आपके साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। DOCTOR CALLING में के आज अपने इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे ACIDITY की। दरअसल इस कड़ी में बारी है बीमारी ACIDITY की। हर घर में किसी न किसी को ACIDITY की समस्या होती है। ACIDITY की समस्या लोगों में जितनी आम है, इसके प्रभाव उतने ही परेशान कर देने वाले। हमारी बदलती लाइफस्टाइल का एक बड़ा कारण है कि लोगों को आसानी से ACIDITY की शिकायत हो जाती है। लोग घरेलू नुस्खों से इसका इलाज ज़रूर करके थोड़े बहुत समय के लिए राहत पा लेते हैं, लेकिन इसका परमानेंट समाधान कैसे किया जाए या समाधान नहीं मिलने पर यह खतरनाक हो सकता है, इसी पर छोटी बड़ी जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं Shri Balaji action medical institute के वरिष्ठ लीवर रोग विशेषज्ञ जीएस लांबा जी। जीएस लांबा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका JANTA TV पर।
नमस्कार।
सर, सबसे पहले तो आपसे समझना चाहेंगे कि ACIDITY, क्योंकि आमतौर पर देखिए हर घर में हर व्यक्ति को इस तरह की ACIDITY की परेशानी झेलनी पड़ती है और आमतौर पर कुछ ऐसी जेनरिक दवाइयाँ हम इसके लिए ले लेते हैं जो फौरी तौर पर हमें राहत देती है, लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन क्या है और कैसे ये बीमारी होती है और इसका, इससे बचने के लिए किस तरह के आहार को हम कैरी करके चलें, ये सब जानकारी आपसे जानना चाहेंगे।
ऐसा विषय जी, ऐस जैसे आपने बताया ACIDITY सबसे कॉमन बीमारियों में से एक है और कोई घर जैसे आपने बताया खाली नहीं कि जिसके जिसमें किसी ना किसी को ACIDITY ना हो। अगर हम डेटा को देखें तो about twenty to twenty percent of the population जो है उनको ACIDITY की प्रॉब्लम है और फिफ्टी परसेंट लोगों को कभी ना कभी किसी ना किसी टाइम पे ACIDITY के सिम्टम्स जो है वो रहे हैं।
जी।
सो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और इसके कई कारण हैं कि क्यों ये इतनी कॉमन होती जा रही है और आजकल के माहौल में तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है ये। बेसिकली होता क्या है ACIDITY में, हम किसको ACIDITY बोलते हैं कि हम सबके शरीर में डाइजेशन के लिए एसिड सेक्रीट होता है।
जी।
बॉडी में ऐसा मैकेनिज्म भगवान ने दिया है कि वहाँ पे एसिड बनता है और एसिड के से जो चीज़ें जो है डाइजेस्ट होने में आ, मदद मिलती है। बट कईयों में ऐसा होता है कि ACIDITY एसिड ज़्यादा बनता है या एसिड से बॉडी ज़्यादा सेंसिटिव होती है या एसिड अपनी जगह से पेट से निकल के ऊपर जो है फूड पाइप में आता है तो फिर सिम्टम्स होते हैं और फिर तकलीफ होती है।
जी। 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 चलिए।
जो मेन इसका सिम्टम है जिससे लोग परेशान होते हैं वो है जलन, जिसको कहते हैं सीने में जलन।
जी।
आप कह सकते हो कि यहाँ पे पेट के सेंटर में इधर ऊपरी तरफ जलन होती है, छाती में जलन होती है, खट्टे डकार आते हैं और कई बारी पेट या छाती में दर्द भी हो, काफ़ी दर्द भी होती है, कई बारी सीवियर पेन भी हो सकती है।
जी। जी। जी।
ये सारी चीज़ें ACIDITY के कारण होती हैं।
चलिए, क्या गंभीर परिणाम और इसके हो सकते हैं, इस पर बातचीत करेंगे लांबा साहब। लेकिन एक दर्शक हमारे साथ जगत सिंह रोहतक से जुड़ गए हैं। जगत सिंह, बहुत बहुत स्वागत है आपका JANTA TV पर। क्या पूछना चाहते हैं आप DOCTOR साहब से?
जी मेरा ये कम से कम पंद्रह बीस साल से है जी।
जी।
हाँ जी, पंद्रह बीस साल से है जी। वैसे जलन ही रही रही कालजे में, और क्या नाम मतलब भूख लगती नहीं, वैसे खाना खा लूंगा जी, भूख नहीं लगती।
जी, ACIDITY की समस्या काफी लंबे समय से है आपको।
हाँ जी सर। हाँ जी, बीस साल से है जी।
जी। DOCTOR साहब।
देखो, ACIDITY जो है, ठीक है, काफ़ी मतलब इट्स ये क्रॉनिक प्रॉब्लम है। अगर है तो जिनको ACIDITY रहती है तो फिर क्रॉनिकली वो रहती भी है।
जी।
बट ये है कि भाई इसका इलाज बड़ा बहुत ही आसान है। और अगर इनको जैसे ये परेशानी बता रहे हैं, अब कईयों को ये सिम्टम भी आ सकता है कि उनको थोड़ा भूख नहीं लगती या खाना खाने के बाद भारीपन हो जाता है, ये भी सारी ACIDITY से जुड़ी हुई सारी चीज़ें हैं।
जी। जी।
तो अगर ये गोली लेंगे तो शक्तियाँ उसमें आराम आएगा, ना आराम आने की बात नहीं है।
जी।
I think ये DOCTOR से मिलें, एक स्पेशलिस्ट से, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से, तो आपकी इनकी ACIDITY की समस्या जो 20 साल से चल रही है डेफिनेटली रिलीव होगी।
जी।
बट हो सकता है कि दवाई जो है इनको लंबे समय तक खानी पड़े।
जी, चलिए इस बीच एक दर्शक हेमंत भी हमारे साथ जुड़ गए हैं लखनऊ से। हेमंत, बहुत बहुत स्वागत है, क्या सवाल पूछना चाहते हैं आप?
हेलो।
जी
जी।
हेमंत, क्या पूछना चाहते हैं आप DOCTOR साहब से? लगता है संपर्क हमारा टूट गया है। लेकिन लांबा साहब, जैसे कि पिछले दर्शक ने हमसे पूछा कि 15 साल के आसपास से उनको ACIDITY की समस्या है, तो क्या इसको गंभीरता से लेने की जरूरत है कि 15 साल आप इस समस्या से जूझ रहे हैं, उसके अभी तक आपको कोई एक उपयुक्त इलाज इसका नहीं मिला है, तो आगे आने वाले समय में किस तरह के गंभीर परिणाम इसके हो सकते हैं?
भविष्य जी, ऐसा है, ये समझने की बात है कि ACIDITY भी एक क्रॉनिक बीमारी है, जैसे ब्लड प्रेशर है या शुगर है, इस तरह की बीमारियां जो होती हैं, अगर है तो है, तो ये आपके साथ चलती है।
जी।
एंड कई बार होता है कि कोई फेज़ आता है ACIDITY का, उसके बाद वो ठीक हो जाता है, बट जनरली ये लंबे टाइम की बीमारी है और इसका इलाज करना भी बिल्कुल ज़रूरी है।
जी।
खाली इसलिए नहीं, दो रीज़न होते हैं इलाज के। एक तो कि भाई आपका तकलीफ हो रही है, वो तकलीफ से आपको निजात मिलेगा, आपको जलन होती है, आपको नींद नहीं आती, आपको खट्टे डकार आते हैं, तो उनसे आपको निजात चाहिए, तो इसलिए आप इलाज करते हैं। दूसरा ये है कि इस, लोग इसको सिंपल समझते हैं, बट इतनी सिंपल बीमारी भी नहीं है, और लॉन्ग टर्म अगर ये चले तो इसके कई गंभीर परिणाम भी हो सकते हैं।
जी।
अंदर जख्म बन जाते हैं, जख्मों से ब्लीड भी हो जाती है, फूड पाइप जो है आपका सिकुड़ जाता है, खाना खाने में आपको दिक्कत हो सकती है, और बहुत ही लंबे समय तक रहे तो इवन कैंसर जैसे चीज़ों का भी रिस्क ACIDITY से होता है।
जी।
तो इसको इतनी सिंपल तरह से नहीं लिया जा सकता जितना कई बार लोग समझते हैं और घरेलू नुस्खे करते रहते हैं।
जी।
इसको थोड़ी सी गंभीरता से लेने की ज़रूरत होती है ACIDITY को, न केवल आराम के लिए, बट ये भी कि उसके कोई गंभीर परिणाम आगे जाके ना निकले।
जी। जी, तो जाखल मंडी से इस बीच एक दर्शक वीरेंद्र शर्मा हमारे साथ जुड़ गए। वीरेंद्र, बहुत बहुत स्वागत है आपका JANTA TV पर, क्या सवाल पूछना चाहते हैं आप?
गंभीरता से लेने की जरूरत होती है ACIDITY को केवल।
जी।
आराम के लिए, बट ये भी कि उसके कोई गंभीर परिणाम आगे जाके ना निकले।
जी, तो जाखल मंडी से इस बीच एक दर्शक वीरेंद्र शर्मा हमारे साथ जुड़ गए। वीरेंद्र, बहुत बहुत स्वागत है आपका JANTA TV पर।
हेलो।
क्या सवाल है
वीरेंद्र, मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है?
हाँ जी नमस्कार सर।
जी नमस्कार।
हाँ जी, बात ऐसे है, मेरी बेटी है जी।
जी, आपसे पहले अनुरोध है वीरेंद्र कि आप अपने टीवी सेट का वॉल्यूम थोड़ा कम कर दें, उसके बाद अपने अपने सवाल को रखें तो बेहतर तरीके से हम भी सुन पाएंगे और आप तक भी आपका जो हल है समस्या का वो बेहतर तरीके से पहुंचेगा।
हाँ जी, मेरी बेटी है सर, तीस साल की एज है उनकी। तो उनको दस साल से ऐसे ACIDITY बनती है।
जी।
हम्म।
जैसे थोड़ा भूखी रह जाए तो एकदम इतनी मतलब सिर में दर्द, उल्टियां लग जाती हैं, बहुत बुरा हाल होता, मतलब पूरी रात फिर वो कुछ खा ही नहीं सकती।
जी।
तो उसके लिए पूछना चाहते हैं DOCTOR साहब।
बिल्कुल, ये जो आपने ये बात कही कि कई लोगों को ऐसे होता है कि ACIDITY जब होती है तो उसमें उल्टी जैसा भी लगता है और काफ़ी उनको तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। इसमें एक कारण तो आपने बता ही दिया कि जब भी ज़्यादा लंबे समय तक भूखी रहती हैं, तो ये भी बात एक सुनने की एक कारण ACIDITY का भी ये भी होता है जब आप खाने के बीच में काफ़ी लंबे लंबे गैप करते हो, तो अगर गैप लंबा होगा तो एसिड बॉडी में इकट्ठा हो जाएगा पेट में और फिर वो आपको तंग करेगा।
जी।
तो जिन भी लोगों को ACIDITY रहती है उनको हम यही सलाह देते हैं कि आप थोड़ी-थोड़ी देर में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत लेते रहा करो और बहुत लंबा गैप आप ना कर, करा करो। कई लोग होते हैं रात में खाया, सुबह नाश्ता बहुत लेट करते हैं, या सुबह खाया तो दोपहर को लंच नहीं करेंगे, तो इन लोगों को ज़्यादा ACIDITY का रहता है।
जी।
बाकी जो इनकी बेटी की समस्या है ये शर्तियाँ ठीक हो जाएगी, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है।
जी।
आप एक स्पेशलिस्ट से मिलके गोली लीजिए और ये बढ़िया रहेगी। बाकी कुछ अपना लाइफस्टाइल भी चेंज करना पड़ता है जो उनको बता दें।
जी, ज़रूरी है यहाँ पर कि समय पर आपका डाइट आप लें और खाली पेट ज़्यादा वक्त के लिए ना रहें ताकि जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स है वो आपके साथ ना हो। चलिए एक और दर्शक हमारे साथ ललित हरियाणा से जुड़ गए। ललित, बहुत बहुत स्वागत है आपका, क्या कुछ कहना चाहते हैं? ललित, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो। हेलो।
हाँ बोलिए ललित जी।
सर नमस्कार सर।
हम्म, बोलिए।
हेलो।
हाँ जी बताइए बताइए।
सर मैं ये बोल रहा हूँ कि जैसे कि मेरे को खाने के बाद तकलीफ होती है, जैसे खाने में प्याज यूज कर लेता हूँ मैं दूध के साथ।
हम्म, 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 बताइए। हम्म, हाँ जी हाँ जी बताइए बताइए।
हेलो। तो सर उसके बाद मेरे को प्रॉब्लम शुरू हो जाती है
हम्म, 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 हम्म,
और पूरी रात उसमें पेन होता है और दर्द महसूस होता है।
हम्म, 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 हम्म।
ये क्या प्रॉब्लम है सर, समझ नहीं आ रही।
ये ये ऐसा है कि भाई ACIDITY जो होती है वो कई कुछ खानों से ज़्यादा जो है उसके सिम्टम बढ़ जाते हैं।
जी।
उसमें जैसे आपने बताया प्याज भी एक ऐसा फूड है जिससे एसिड ज़्यादा बनते हैं।
इसके अलावा अगर आप चाय कॉफ़ी ज़्यादा पीते हैं उससे भी ACIDITY बढ़ जाती है बॉडी की। अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ज़्यादा लेते हैं उससे भी ACIDITY बढ़ जाती है। अगर आप स्मोकिंग करते हैं ज़्यादा उससे भी ACIDITY बढ़ जाती है। पेपरमेंट से, चॉकलेट से, इन सब चीज़ों से, अल्कोहल से, इन सब चीज़ों से जो है एसिड बॉडी में बढ़ जाता है। तो आपको भी कुछ इस तरह की तकलीफ हो रही है कि भाई आप पर्टिकुलर वो फूड खाते हो तो उससे आपका एसिड बढ़ जाता है तो फिर आपको तकलीफ होती है। तो इसका हल यही है कि थोड़ा सा उन चीज़ों का परहेज़ करो जिनसे ACIDITY ज़्यादा बनती है, और साथ में फिर अपना गोली अगर एसिड की लेंगे उससे एसिड कम हो जाएगा तो आपको ये प्रॉब्लम जो है वो नहीं आएगी।
जी। चलिए ललित, लगता है आपको आपका समाधान मिल गया होगा। इस बीच एक और दर्शक हमारे साथ राज जुड़े हुए हैं। राज, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या कुछ सवाल पूछना चाहते हैं आप? तो लगता है संपर्क हमारा टूट गया। लगातार नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप भी हमें कॉल कर सकते हैं JANTA TV पर। अपना सवाल ACIDITY को लेकर अगर है तो आप DOCTOR साहब से पूछ सकते हैं समस्या का समाधान। DOCTOR साहब, ये भी आपसे पूछना चाहेंगे कि खान पान की जैसे बात हो रही थी, किस तरह का एक खान पान हम कैरी करके चलें कि ACIDITY की समस्या ना हो, और जैसा कि आपने बताया कि जब ACIDITY हो जाती है उसके बाद किस तरह का आहार लें ताकि बॉडी डिटॉक्स हो पाए।
इसमें मैंने जैसे बताया कि कुछ जो खास कल्प्रिट हैं जिनसे ACIDITY ज़्यादा होती है, उसमें एक तो सिगरेट का बहुत बड़ा रोल है।
जी।
सिगरेट स्मोकिंग से बहुत ज़्यादा, और अक्सर जो लोग ज़्यादा सिगरेट पीते हैं ACIDITY से परेशान रहते हैं।
जी।
अल्कोहल जो बहुत ज़्यादा लेते हैं ACIDITY से परेशान रहते हैं। कई लोगों को आदत होती है दिन में दस कप बारह कप चाय कॉफ़ी पीते हैं। अब चाय कॉफ़ी में कैफीन होती है जो कि एसिड जिससे ज़्यादा बनता है, तो वो भी आपको परेशान करेगी।
जी। जी।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जो ACIDITY ज़्यादा बनाते हैं।
चलिए।
बहुत ज़्यादा जूसेस वगैरह अगर आप लेते हैं उससे भी एसिड ज़्यादा बनता है।
जी।
तो इन चीज़ों का थोड़ा सा इस्तेमाल आपको कम करना चाहिए।
जी।
टाइम पे आप खाना खाइए। और दूसरा, स्पेशली रात में जब आप डिनर करते हैं तो डिनर और सोने में एक गैप होना चाहिए आपका, कि जो रात का खाना खाया और सीधा, आजकल सब लोग लेट घर पे आते हैं, खाना खाया और सो गए, तो वो जो है वो ACIDITY का एक बहुत मेन कारण होता है।
जी। जी। जी।
तो अगर आपके उसमें दो तीन घंटे का गैप है तो एसिड आपका ऊपर नहीं आएगा, और खाते सार अगर लेट गए तो जो पेट का एसिड होता है ऊपर फूड पाइप में आ जाता है और आपको तंग करता है।
जी, बदलता स्टाइल कहीं ना कहीं एक मेजर। जी। जी। चलिए चलिए लौटेंगे आपके पास और भी सवालों के जवाब लेंगे, लेकिन इस बीच एक दर्शक महिपाल हमारे साथ जुड़ गए। महिपाल, बहुत बहुत स्वागत है JANTA TV पर, रखिए अपना सवाल।
ठीक है जी, ठीक है।
महिपाल, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? लगता है संपर्क टूट गया। तो आप भी हमें फोन कर सकते हैं, लगातार नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। ACIDITY को लेकर जो भी आपको समस्या है उसका समाधान JANTA TV पर आपको इस वक्त मिल सकता है। DOCTOR साहब, चलिए आपसे सवाल लूंगा, लेकिन एक दर्शक सतीश कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। सतीश, बहुत बहुत स्वागत है, क्या कुछ सवाल आप पूछना चाहते हैं?
सर मेरे को ना टैक्स तो पहले।
जी।
हेलो।
जी।
हाँ जी बोलिए।
तो मैंने ना एंजियोग्राफी से इनके स्टंट भी पड़े मेरे को, एंजियोग्राफी से काम चल गया था मेरा।
जी।
हेलो। तो मैं दवाई तो छोड़ रखी है, जैसे मैंने अब गर्म पानी पी रहा हूँ, उससे कुछ लाभ है या नहीं है?
हम्म। तो जो आपने कहा कि आपने शायद एंडोस्कोपी कराई हुई है, अब इसी पे ये बता दें कि जो ACIDITY का डायग्नोसिस हम लोग करते हैं या ACIDITY से होने वाली प्रॉब्लम्स देखनी है कि आगे कितनी सीवियर है, अंदर कितना ज़्यादा ACIDITY की चोट है, उसको देखने के लिए जो टेस्ट होता है उसको बोलते हैं एंडोस्कोपी,
हेलो।
जी।
जिसमें हम एक कैमरा मुंह से डाल के वो देख लेते हैं। उसमें एक या दो मिनट का समय लगता है और बड़ी आसानी से वो हो जाता है।
जी।
उससे हमें अंदर पता चल जाता है कि भाई ACIDITY के कारण कितनी चोट पहुंची हुई है। और कई लोगों का नेचुरली ऐसे होता है कि यहाँ पे हमारे एक वॉल्व होता है फूड पाइप और स्टमक के बीच में, वो कईयों का नेचुरली लूज होता है, तो हमें पता चल जाता है कि भाई इस आदमी का एसिड जो है ऊपर आएगा और इनको ACIDITY की परेशानी रहेगी, तो फिर इनको ACIDITY की अपनी दवाई लेनी है।
जी।
तो एंडोस्कोपी एक बहुत अच्छा टेस्ट है जिससे ACIDITY की प्रॉब्लम्स के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है, जैसा इन्होंने बताया।
जी।
बट अब ये कह रहे थे जैसे इनको थोड़ा सा गर्म पानी पीने से अगर राहत मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, ऐसे घरेलू नुस्खे आप कर सकते हैं।
जी। जी।
अगर आपको उससे ही अगर आराम मिलता है तो शायद आपको दवाई की जरूरत भी ना पड़े।
चल तो वेदपाल एक दर्शक इस बीच हमारे साथ कुरुक्षेत्र से जुड़ गए हैं। वेदपाल, बहुत बहुत स्वागत है आपका, क्या पूछना चाहते हैं आप?
DOCTOR साहब नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, मेरे घर वाले है ना, जिसके छह महीने छह साल पहले बच्चादानी निकलवाई थी।
हाँ जी।
एक घर वाली का ना पहले छह महीने छह साल पहले बच्चादानी निकलवाई थी।
हाँ जी। हाँ जी।
तो उसके बाद इसका ना एस टी डी, ये जो ACIDITY बनती है ना, बहुत ज्यादा गर्म में रहती है, बहुत ज्यादा गर्म में एक, एक साइड में, तो इसको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है।
हम्म
चेक भी करा ली, पीजीआई में भी चेक कराया था, तो उन्होंने एक गोली दी थी, इसको गोली से थोड़ा आराम है, उसके बाद फिर यही प्रॉब्लम है।
हम्म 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 हम्म। एक्चुअली जो आप ऑपरेशन बता रहे हैं उसका कोई डायरेक्ट संबंध ACIDITY से तो नहीं है, वो बच्चेदानी के ऑपरेशन का कोई ACIDITY से नहीं है, बट इतना ज़रूर हो सकता है कि जब वो ऑपरेशन हुआ होगा उसके बाद एंटीबायोटिक भी मिलते हैं, उसके बाद दर्द के ठीक करने की दवाइयाँ भी मिलती हैं, दर्द वो जो है उनसे ACIDITY बढ़ जाती है। तो शायद इनके साथ भी यही हुआ है कि दवाइयाँ दवाइयाँ जो उसके बाद चली होंगी और उनसे ACIDITY बढ़ जाती है।
जी। जी।
बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी हैं जिनसे ACIDITY बढ़ जाती है।
जी।
इसमें खासकर मैं बताना चाहूँगा कि जो लोगों को बहुत आदत होती है दर्द की गोलियों का इस्तेमाल करने का, अपने आप ही केमिस्ट से लेके वो सिर दर्द के लिए, बॉडी पेन्स के लिए लेते रहती हैं, स्पेशली एल्डरली लोग भी और लेडीज़ भी काफ़ी इनको लेती हैं, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान है।
जी।
वो ना केवल ACIDITY करती हैं बट ACIDITY के साथ साथ पेट में घाव भी हो जाते हैं और अल्सर भी हो जाते हैं।
जी। जी। तो कहीं ना कहीं ज़रूरत है कि कुछ
तो ऐसी दवाइयों को बिना DOCTOR के प्रिस्क्रिप्शन से या बिना DOCTOR के सलाह से नहीं लेना चाहिए।
जी।
जिन लोगों को ये ज़्यादा लेते हैं उनको ACIDITY रहती रहती है ज़्यादा, जो ज़्यादा पेन किलर्स खाते हैं।
जी। चलिए, लगता है जवाब उनको मिल गया होगा।
तो
वेदपाल, जो आपने सवाल पूछा, इस बीच एक दर्शक नागेंद्र सिंह नेगी भी हमारे साथ जुड़ गए। नागेंद्र सिंह नेगी साहब, बहुत बहुत स्वागत है JANTA TV पर, रखिए अपना सवाल।
नमस्कार DOCTOR साहब, नागेंद्र सिंह नेगी बोल रहा हूँ, सरका घाट मंडी हिमाचल से।
हाँ जी, नहीं सर, हाँ जी बोलिए।
सर मेरा सवाल ये है कि मैं अल्कोहल लेता था जी, तो उसकी वजह से मुझे लीवर की भी प्रॉब्लम हो गई और मुझे पीलिया हो गया था।
हाँ जी, हाँ जी,
तो उसके बाद जब ये सब कुछ बंद कर दिया तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि उसके बाद भी क्यों ACIDITY मुझे हो रही है। मैंने पीछे से चेकअप करवाया था तो इन्होंने बताया कि पानी में ज़्यादा ब्लीचिंग पाउडर या क्लोरीन जिसको बोलते हैं वो डालने से भी हो जाता है। तो अब सर ये तो पानी तो फिर नल का सभी पीते हैं जी, तो ये इसका लीवर को स्ट्रॉन्ग करने का कोई ऐसा तरीका बताइए ताकि मुझे ACIDITY का क्या संबंध है लीवर से जी।
हम्म हम्म, अच्छा, ऐसा है, देखिए आपने जो कहा कि आपका अल्कोहल से लीवर जो जॉन्डिस हुआ, तो इसका मतलब कि अल्कोहल ने काफ़ी आप मतलब काफ़ी लंबे समय तक और काफ़ी मात्रा में ले रहे होंगे तभी लीवर को हिट किया उसने।
धन्यवाद।
तो ये जो जॉन्डिस हुई थी इसका मतलब कि लीवर पे काफ़ी असर पड़ा है। अल्कोहल के साथ जॉन्डिस होना तो लीवर पे काफ़ी मतलब चोट आई है।
जी।
तो आपने बहुत अच्छा किया कि एक तो अल्कोहल को बंद कर दिया, क्योंकि वो ACIDITY तो करती है, साथ साथ लीवर को भी ख़राब करती है। तो आपने लीवर को जो आपने बताया कि लीवर को कैसे मजबूत किया जाए, तो सबसे बड़ा मजबूत करने का यही तरीका है कि आप अल्कोहल को बंद कर दीजिए।
जी।
बाकी ACIDITY जो जो पेशेंट जिनको लीवर ख़राब होता है या लीवर जिनका डैमेज हो चुका है, उनको ACIDITY के सिम्टम्स ज़्यादा रहते हैं, आ, उसका उससे लिंक होता है और उसमें ज़्यादा रहते हैं, तो उनको जनरली हम साथ में ACIDITY की दवाइयाँ भी देते हैं।
जी। जी।
तो आपका ये केस यही है कि आपने वो अल्कोहल तो बंद कर दी है, बस शायद ACIDITY की गोली की आपको ज़रूरत है, अगर वो साथ में लेंगे तो ACIDITY से आपको बिल्कुल आराम जो रहेगा।
जी। चलिए, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, लखवीर। लखवीर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या पूछना चाहते हैं आप? लखवीर, आप तक मेरी आवाज़ पहुंच पा रही है? लगता है संपर्क का हमारा टूट गया है। लगातार दर्शक हमसे जुड़ रहे हैं अपनी समस्याओं के समाधान के लिए। DOCTOR साहब, एक सवाल, जैसा कि पिछले दर्शक ने पूछा कि लीवर काफ़ी एक इम्पोर्टेंट रोल है कि लीवर मजबूत होना चाहिए ताकि ACIDITY की समस्या है वो ना हो। आमतौर पर देखा गया है कि अल्कोहलिक जो लोग होते हैं, जो अल्कोहल का ज़्यादा कंजप्शन करते हैं, उनको ACIDITY की समस्या ज़्यादा देखी जाती है। तो क्या अब जैसा इन्होंने बताया कि शराब उन्होंने छोड़ दी, उसके बाद भी ACIDITY की समस्या है बनी हुई, तो क्या वर्कआउट एक ऐसा समाधान है जिसके ज़रिए ACIDITY जैसी समस्या से बचा जा सके?
डेफिनेटली वर्कआउट से तो या सैर से या एक्सरसाइज से डेफिनेटली इसमें हर चीज़ में फ़ायदा मिलता है बॉडी में, तो ACIDITY में भी मिलता है और लीवर पे में तो बहुत ही ज़्यादा आजकल उसका रोल है, क्योंकि अगर आप वर्कआउट नहीं करते, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है आपका और बहुत ही कोई एक्सरसाइज वगैरह नहीं है, तो लीवर पे आपके फैट वगैरह जमा हो जाती है और वो फैट धीरे धीरे लीवर को जो है वो डिस्ट्रॉय करती है।
जी। जी।
और आजकल सबसे कॉमन कारण लीवर का शराब के बाद यही बनता जा रहा है, ये जो फैटी लीवर हो जाता है, और ये ज़्यादातर उन लोगों में है जो ओवरवेट है, जिनका जो बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं करते।
जी।
तो एक्सरसाइज का रोल डेफिनेटली है, लीवर में भी है और येस ACIDITY की प्रॉब्लम में भी आपको वो मदद करेगा।
जी। जी।
बहुत अगर आप हैवी वर्कआउट कर रहे हैं, बहुत सारे एब्डोमिनल एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो थोड़ा सा ACIDITY की प्रॉब्लम ज़्यादा भी हो सकती है, बट जनरल अगर आप वॉक कर रहे हैं और जनरल एक्सरसाइज कर रहे हैं तो इसमें ACIDITY में आपको ज़रूर रिलीफ मिलता है।
जी। जी। चलिए, तो कहीं ना कहीं एक सिंपल वर्कआउट से भी ACIDITY की समस्या से बचा जा सकता है। एक दर्शक हमारे साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं, विमल हैं। विमल, बहुत बहुत स्वागत है आपका JANTA TV पर। क्या कुछ पूछना चाहते हैं, रखिए अपनी राय।
हेलो।
जी।
हाँ जी बोलिए।
नमस्कार DOCTOR साहब।
नमस्कार जी।
सर मैं मेरी एज सेवेंटी है
हम्म।
और मैं नाभा डिस्ट्रिक्ट पटियाला पंजाब से बोल रहा हूँ। एक रिटायर्ड एम्प्लॉई हूँ मैं।
हाँ जी।
मुझे ना सात आठ साल पहले पहले तो थायराइड हो गया,
हम्म।
फिर उसके बाद मुझे बीपी शुगर की प्रॉब्लम रहने लग गई। उसके बाद मुझे थोड़ा सा अटैक आया जिससे उन डॉक्टरों ने मेरे एक आर्टरी में स्टंट डाल दिया।
बिल्कुल। हम्म।
और उसके बाद मुझे ACIDITY की इतनी भयंकर मतलब कि प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई, जिससे मैंने वो जो MEDICINE उन्होंने लगाई थी उसकी वजह से मुझे बहुत ACIDITY हुई। फिर यहाँ DOCTOR प्रमोद हैं पटियाला में, मैंने उनसे उन्होंने एंडोस्कोपी की और मुझे मुझे गोली रबेप्राजोल जो मॉर्निंग में लेने के लिए बोला ट्वेंटी की, वो मैं लेता रहा।
हम्म।
अब वो भी इफेक्टिव नहीं रही, उसकी अब मुझे और ACIDITY होती है जिसकी वजह से मेरी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ रही है।
हम्म हम्म
और शाम को मुझे इनो वगैरह लेना पड़ता है, पानी मैं बहुत पीता हूँ।
समझ गया। अच्छा अच्छा। आपकी ना समस्या दो कारणों से लग रही है। एक तो क्योंकि आपको इतनी सारी दूसरी प्रॉब्लम्स हैं, स्पेशली शुगर की है, हार्ट की है, स्टेंट डला हुआ है, स्टेंट डला हुआ है तो डेफिनेटली आपको एस्पिरिन वगैरह भी मिल रही होगी स्टेंट के लिए। तो ये सारी दवाइयाँ जो इन चीज़ों के लिए मिलती हैं, इनसे बहुत ज़्यादा ACIDITY हो जाती है। तो आपकी कुछ हद तक समस्या जो है वो दवाइयों की ही वजह से है कि उनका एक साइड इफेक्ट है कि ACIDITY ज़्यादा बनती है। तो अब ये है कि दवाइयाँ तो वो ज़रूरी हैं, वो तो खानी है, तो उनके साथ साथ ACIDITY की MEDICINE लेनी पड़ेंगी। दूसरा आपका कारण जो है, जो मुझे लग रहा है क्योंकि आपको शुगर भी है, तो कई बार जो शुगर पेशेंट्स होते हैं इनकी नसें वगैरह जो सारी कमज़ोर हो जाती हैं, तो पेट की नसें भी कमज़ोर हो जाती हैं, तो उसके कारण इनका पेट जो है, जो है ना स्लो हो जाता है एक किस्म से डाइजेस्टिव सिस्टम। तो वो जो स्लो हो जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम, खाना यहाँ पड़ा रहता है, तो उससे भी एसिड ज़्यादा बनता है और ACIDITY की समस्या ज़्यादा रहती है।
जी। जी।
तो ये दोनों चीज़ों का, दवाइयों के कारण जो ACIDITY हो रही है या ये सिस्टम जो स्लो हो गया है, इनके लिए दवाइयाँ हैं अवेलेबल।
जी।
आप DOCTOR की सलाह से अपने वो दवाइयाँ लीजिए और आपको निश्चित रूप में आपका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा।
जी।
जो आप ओमीप्राजोल दवाई बता रहे थे वो बहुत अच्छी है। अगर वो ज़्यादा लंबे समय लेने से आप इतना काम नहीं करती तो उसके और भी बहुत सारे ऑल्टरनेटिव हमारे पास हैं जो आपको अगर दिए जाएंगे तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।
जी। जी, तो कहीं ना कहीं DOCTOR से कंसल्ट कर DOCTOR प्रिस्क्राइब्ड दवाइयाँ जो हैं वो लेनी चाहिए और एक हल्का फुल्का वर्कआउट भी है जो अपने डेली रूटीन में शामिल करना चाहिए, जिससे कि कहीं ना कहीं ACIDITY जैसी समस्या से बचा जा सके। क्योंकि आसान जितना सुनने और देखने में लगती है उतना कहीं ना कहीं गंभीर परिणाम भी ये लेकर आपके लिए आ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी एस लांबा साहब हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए और हमारे दर्शकों को उनकी समस्याओं का समाधान बताने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो फिलहाल यार रुक रहे कुछ देर के लिए, लेकिन JANTA TV पर खबरें जारी है।